Welcome to Radiant Competition Classes. History की सीरीज को आगे बढ़ाते हुए आज हम लोग देखेंगे महाजनपद। महाजनपद ये इससे संबंधित क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, इसलिए आप लिटरली इसको समझ लीजिए। देखिएगा, छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व में दूसरी नागरिक क्रांति हुई, जिसमें सोलह महाजनपद का उदय हुआ, जिसमें मगध आगे चलकर साम्राज्य बना था। यानी कि देखिएगा कि दूसरी नागरिक क्रांति जो हुई थी उसमें कितने महाजनपद का उदय हुआ, सोलह महाजनपद का उदय हुआ। इसमें दो बातें बहुत इंपॉर्टेंट इस यहाँ पे है, अंगुत्तर निकाय एवं भगवती सूत्र सोलह महाजनपद की जानकारी देते हैं। ये सोलह महाजनपद की जानकारी अगर पूछा जाए बौद्ध साहित्य किस कौन सा बौद्ध साहित्य में, अंगुत्तर निकाय में, और कौन सा जैन साहित्य में, भगवती सूत्र में। यहाँ दो जो ऐसे साहित्य हैं जहाँ पर सोलह महाजनपद की जानकारी मिलती है, आप इसे शॉर्ट नोट्स में लिखिएगा। उसके बाद कह रहा है क्या, इसमें देखिए कौन कौन से है। काशी एक नंबर, वर्तमान वाराणसी एवं उसका समीपवर्ती क्षेत्र काशी महाजनपद कहलाता था और इसकी राजधानी वाराणसी थी, जो वरुणा एवं अस्सी नदियों के बीच में थी। ये इंपॉर्टेंट है। उसके बाद देखिए अंग, इसके अंतर्गत भागलपुर एवं मुंगेर के क्षेत्र आते थे। इसकी राजधानी चंपा थी। ये बहुत इंपॉर्टेंट। अंग में कौन कौन, भागलपुर और मुंगेर, और इसकी राजधानी चंपा। आप ये तीन बात तीन बात नोट कर लीजिएगा। एवं शासक ब्रह्मदत्त थे था, बाद में बिंबिसार ने अंग को मगध में मिला लिया था। उसके बाद देखिए कौशल, इसके अंतर्गत फैजाबाद उत्तर प्रदेश का क्षेत्र आता था। इसकी राजधानी श्रावस्ती, क्योंकि यहाँ पर जो है ये बौद्ध से संबंधित स्थान है, इसलिए इसको जरूर याद रखिएगा। सरयू नदी से दो भागों में बांटती थी, उत्तरी कौशल एवं दक्षिणी कौशल, और उत्तरी कौशल की राजधानी श्रावस्ती और दक्षिणी का सहेत महेत। प्रसेनजीत यहाँ का प्रसिद्ध शासक था, ये भी आप नोट कर लीजिएगा दोस्तों। उसके बाद है वत्स, आधुनिक इलाहाबाद एवं कौशाम्बी जिला इसके अंतर्गत आता था। इसकी राजधानी कौशाम्बी थी। अवंती महाजनपद ने वत्स को अपने साम्राज्य में मिला लिया था। ये जरूर इसकी राजधानी जरूर याद रखिएगा दोस्तों। उसके बाद देखिए पांचवा मगध, यह वर्तमान पटना के आसपास के जिलों में अवस्थित था। इसकी राजधानी गिरिवड़ी या राजगिरी थी। यहाँ पर सर्वप्रथम हर्यक वंश शासन करते थे। उसके बाद देखिए छठा वज्जी, यह आठ राज्यों का संघ था। यह एक गणतंत्र महाजनपद था। इसका एक प्रमुख संघ लिच्छवी था। इसकी राजधानी वैशाली थी। यानी सबसे पहले जो यहीं पर लोकतंत्र या गणतंत्र की व्यवस्था हुई थी। उसके बाद जैसे मल्ल, मल्ल देखेगा, मल्ल भी एक गणतंत्र महाजनपद था जो आधुनिक गोरखपुर एवं देवरिया जिलों में अवस्थित था। कुशीनगर या कुशावती यहाँ की राजधानी थी। मत्स्य, इसका विस्तार आधुनिक राजस्थान के कुछ क्षेत्रों में था। इसकी राजधानी विराटनगर थी। कुरु के बारे में यदि बात किया जाए, यह वर्तमान हरियाणा, दिल्ली और मेरठ में अवस्थित था। इसकी राजधानी इंद्रप्रस्थ थी। दिल्ली का प्राचीन नाम योगिनीपुर था। ये आप जरूर नोट कर लीजिएगा। उसके बाद अगला सवाल देखिएगा, चेदी, इसमें वर्तमान बुंदेलखंड का क्षेत्र शामिल था और शक्तिमती इसकी राजधानी थी। अस्मक, यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अस्मक से संबंधित है, आप जरूर इसको याद रखिएगा। अस्मक में इसलिए इंपॉर्टेंट है कि देखिएगा यह दक्षिण भारत में अवस्थित एकमात्र महाजनपद। आपको पूछा जाए दक्षिण भारत का एकमात्र महाजनपद का क्या नाम था, तो राइट आंसर होगा अस्मक। इसकी राजधानी पोतना या पोटिल थी। उसके बाद सूरसेन यह वर्तमान उत्तर प्रदेश में अवस्थित था, मथुरा इसकी राजधानी थी। ये तो था आगे। अब आगे हम लोग देखते हैं, जैसे देखिएगा मेगास्थनीज में इंडिका, मेगास्थनीज ने इंडिका में सूरसेन का वर्णन किया है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि एक तो पूछता है इंडिका किसकी रचना है, मेगास्थनीज का, उसमें किसका वर्णन है, सूरसेन का। अवंती, इसमें वर्तमान मध्य प्रदेश व आसपास का क्षेत्र मालवा शामिल था। इसकी दो राजधानियां थी, उत्तरी अवंती की राजधानी उज्जैन और दक्षिणी अवंती की महिष्मती। मगध शासक शिशुनाग ने इसे मगध में मिलाया था। उसके बाद पांचाल, पांचाल के अंतर्गत रुहेलखंड के बरेली, बदायूं, फर्रुखाबाद शामिल था। इसकी भी दो राजधानियां थी। उत्तरी भाग की राजधानी अहिच्छत्र या बरेली, दक्षिणी दक्षिणी पांचाल की राजधानी काम्पिल्य। गांधार देखिएगा आधुनिक पाकिस्तान के रावलपिंडी एवं पेशावर गांधार के अंतर्गत आते थे। इसकी राजधानी तक्षशिला थी, बहुत इंपॉर्टेंट क्योंकि तक्षशिला शिक्षा के लिए प्रसिद्ध था। पाणिनि व्याकरणाचार्य यहीं के निवासी थे, यानी कि तक्षशिला के ही थे। कंबोज यह उत्तरापथ में अवस्थित था। इसमें राजोडी एवं हाजरा आते थे। इसकी राजधानी हाटक या राजपुर थी। यह घोड़ों के लिए प्रसिद्ध था कंबोज। तो इस प्रकार दोस्तों आज के वीडियो में मात्र चार से पाँच मिनट के वीडियो में आप सभी जो है महाजनपद के बारे में जानकारी प्राप्त किए और ये परीक्षा की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण है। यहाँ से प्रश्न रहता ही है, आप इसे इग्नोर नहीं कर सकते, इसलिए आप इसको एक से दो बार रिवीजन कर लीजिएगा, निश्चित रूप से आपका हो जाएगा। मैं छोटा-छोटा वीडियो में दे रहा हूँ ताकि आपको किसी तरह की कोई परेशानी नहीं हो। तो दोस्तों यदि वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।